हाँ जी गुड मॉर्निंग स्टुरिंट्स जैसे कि हमने आपको पहले भी बताये था इस इस प्री ओफ कॉस्ट इनिशेटिव आप सी यू इटी की चितनी भी प्रप्रेशन है हमारे चानल पर प्री ओफ कॉस्ट कर सकते हैं तो येस्टेड़े आप शेर्ड वीडियो जिसमे I had discussed the syllabus of the accountancy I hope उसमें आपको सारी clarity है अगर आपको कोई दिक्कत नहीं है तो फिर हम next previous year question papers पे चलते हैं जो कि हम 2023 का solve करने वाले हैं Why we are going to do this exercise is it's very important to understand कि कितना difference है in the questions of CBSE board and CUET and how to strategize Again, जैसे कि हमने आपको कल भी बताया था, एक-एक question आपके लिए बहुत important है Approx आपको one minute ही मिलेगा इसकी किसी भी question को answer करने के लिए तो इस paper के लिए strategy बनाना और उसको अच्छे से solve करना is going to be very very important I hope you stay with me till the last of the video and it is going to be a little lengthy video I hope आपको जहां जहां पर भी doubts है, आप उसको comment करके हमसे पूछिएगा And before looking at the solutions, जो कि मैं आपके साथ share करने वाली हूँ आप एक minute के लिए pause कीजिए, आप उन questions को खुद attempt कीजिए It doesn't matter अगर आपकी काफी questions गलत होने वाले हैं It is going to be just an exercise for you इससे आपको पता चलेगा कि आपकी preparation कितनी अच्छी हुई है और कितना अभी आपको आगे और जाना है ठीक है बच्चो? So now let's look at the syllabus over here Again a reminder we are going to have commerce subjects, Hindi, English, Medical, Non-Medical, General Test That means morning to evening आपको free of course CU, ET, Civil, Staff पे Free of course सारी वीडियोस आपको मिलने वाली है कल से हमारे live batches शुरू है, accountancy अगर आप सीखना चाते है या revise करना चाते है या कोई भी आपके मन में doubt है किसी भी chapter को लेके तो I would suggest कि आप में साथ हरो शाम को 6 बजे 6-7 पीम के लिए जुडिए और हम live classes में आपकी doubts लेंगे हम अप हर topic को detail में discuss करेंगे और उसको एक thorough division के साथ आपको exam के लिए भेजेंगे जैसा कि हमें पता है CUET का जो exam है बचो it is going to be for 200 marks over here और इसमें जो time allowed आएगा वो है 45 minutes इसमें 50 MCQs दिये गए हैं जिसमें से आपको 40 attempt करने हैं like I said आप कौन से question को attempt करने वाले हैं कौन से question को नहीं करने वाले हैं उसके लिए आपको read हर question को करना पड़ेगा तो that means आपकी reading speed हमें यहां पर चाहिए secondly उसको solve reading के साथ साथ solve करने के लिए भी approximately one minute ही है हमारे पास तो हमारे यहां पर accuracy भी बहुत जरूरी है पच्छो तो speed and accuracy पर हम ध्यान रखेंगे जहां पर आपको एक सही answer के लिए five marks मिलेंगे गलत answer के लिए minus one हो जाएगा like I told you one question can take wrong question can take you back to minus six points over here जो आप five points gain करना चाहते थे वो तो आप lose करोगे ही करोगे साथ में एक point आपका minus भी हो रहा है तो that means अगर आपके साथ वाले बच्चे नहीं आपकी batchmate ने वही questions ही किया है तो वो six marks आपसे आगे चला जाएगा तो हर question को बहुत ध्यान से पढ़ेंगे कुछ questions elimination के through होंगे कुछ questions हम हमें उसमें तर्क लगाना पड़ेगा कि यह क्या पूछना चाह रहा है या कि हमें किस को किस तरीके से answer करने है वो सम्हाम आज देखने वाले हैं तो लेट साथ जर्णी वेरेवर यू फिल थे पॉसिबिल्टी यू पॉस एंड लूके देखने पॉस एंड देन आंसर जो फर्स कोशन है उसमें मैने अभी आंसर दिया हुए आपको ताकि आपको थोड़ा सा इसमें आइडिया लगे तो लेट स रीड वाट दे आ ट्राइंग तो से और आज रिटार्मेंट अमांट पेबल तो हिम आफ्टर और अजजस्मेंट वर्क डाउट तो बी 60,000 तो पार्टनर्शिब का कोशन है आर की रिटार्मेंट इसमें हो रही है और उसको 60,000 रुपीज का ड्यू हमारे पास आ तो अब यह जो 15,000 एक्स्ट्रा दिये गए हैं बच्चो यह क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं देर आर फोर आप्शून्स ओवे हैं शेर इन प्रॉफेट्स हिदन गुडविल इंटरस्ट ऑन इस कापिटल कंपनसेशन फोर पास्ट वर्क तो अगर आपको इसका आंसर पता हैं on his retirement by his other partners that is the hidden goodwill of the R over here I hope you have understood this question clearly let's move on to the next question identify the term that is used to show the amount received as per the will of a deceased person तो अगर कोई व्यक्ती मर चुका है और उसने अपनी विल में कुछ छोड़के गया है तो हम इसको क्या कहेंगे यह terminology का सीधा सीधा definition का question है आपको अगर आपने यह question वैसे भी नहीं आपको पता है तो यह हम elimination के through भी कर सकते है look at it look at the option specific donations life membership fees subscriptions and legacies specific donations life membership fees और subscription यह सब NPO non-profit organizations में आती है और donations हमें पता है donation क्या होता है जब हम किसी वो charity में देते हैं life membership fees होती है अगर हम कोई club वगेरा join करना चाहते है subscription जैसे की newspaper subscription हो गया तो एक ही हमारा terminology इसमें बचा है that is the legacy and that is the correct answer over here I hope अगर आपने pause किया है इस पर आपने अच्छे से सोचा होगा कि इसकी terminology में क्या-क्या हम eliminate कर सकते हैं और इस question को attempt कर सकते हैं इस तरीगे के easy questions है बच्चो दीजारा star questions very easy over here इन questions को आप miss नहीं कर सकते यह आप एकदम common sense से भी अगर use करेंगे तो you can solve it now moving on to the next question identify that account to which share of profit of a disease partner disease partner है देखो अगें partnership से आपको बहुत सारे questions आ रहें direct questions पूछे जा रहें तो अगर आपने partnership अच्छे से revise नहीं किया है तो I would suggest कि जब हम partnership revise करेंगे तो आप हम आसा जूड़िए ताकि आपकी यह सारी concept जो है clear हो जाए to identify that account to which share of profit of a disease partner is debited from the date of the last balance sheet to the date of his or her death तो क्या उसके लिए capital account बनेगा, profit and loss account बनेगा, profit and loss suspense account बनेगा यह trading account बनेगा by elimination we know that कि यह दोनों accounts तो इसमें valid ही नहीं है capital account में diseased capital diseased partner का capital account जो है different हो जाएगा तो हमारा इसमें क्या बन जाएगा profit and loss suspense account over here चलिए, let's move on to the next question over here find out cash flow from financing activities from the following information तो यह cash flow का quotient है और यह financing activities है हमें पता है cash flow is divided into three activities operating, investing and financing activities तो straight away quotient है यह बचों and financing activity में कभी भी मैंने बहुत rarely देखा कि बचों को कोई mistake होती है यह कोई problem होती है, still we'll go ahead and look at it issue of equity shares 80,000, redemption of preference shares 30,000 over here interim dividend paid 25,000, interest on debentures 15,000, issue of debentures 30,000 तो आपने बताना है कि यह total आपका inflow आएगा कि outflow आएगा सबसे पहले इसके लिए you have to make your cash flow statement यह मैं आपको detail में करके दिखा रही हूँ, exam में आप इसको cut short भी कर सकते है you don't have to make the performer, performer के कोई number नहीं है the concept should be clear in your mind over here तो यहाँ पर हम क्या लिखते है, cash flow from financing activities तो यहाँ पर हमने cash flow from financing activities लिया issue of equity shares, जब हमने equity shares issue कि यह inflow होगा कि outflow होगा very good, this will be inflow, यानि कि हमें पैसे मिल रहे है तो कुछ भी अगर issue हो रहे है, whether equity shares, whether preference shares or whether debentures, यह सब हमें inflow ही देगा तो हम यहाँ पर सीधा-सीधा issue of equity shares यहाँ पर लिख सकते हैं इसका amount इन्होंने दिया है 80,000 rupees, अभी यहाँ पर हम issue of debentures भी लिख देते हैं to save our time, 30,000 rupees, अब redemption, redemption यानि कि हमने preference shares redeem किये गए है, तो इसका क्या होगा, inflow होगा कि outflow होगा, तो यह दोनों अगर plus है, तो यह minus होगा बच्चों, redemption, redemption of preference shares, इसका amount जो है brackets में लिखेंगे, यहाँ पे आप वैसे तो performance नहीं चेक हो रहे हैं, यहाँ पे आप minus sign नहीं लगाते हैं, तो यह minus 30,000 हो गया है, जो कि हम brackets में इस तरीके से लिखने वाले, interim dividend paid, dividend आप किसी भी movement पे देंगे, यह हमेशा ही आपका outflow होगा, within the year, at the end of the year, तो dividend paid कितना है, 25,000, this will also be minus, over here, dividend paid, 25,000 रुपीज, आपने इसको deduct किया, 5th option देखते, interest on debentures, जो कि debentures issue किये गए हैं, उस पे आपने interest pay किया है, यह yearly interest है बच्चों, अगेन आप इसको debenture holders को pay कर रहे हैं, तो this will be an outflow, तो this will be a minus sign over here, interest on debentures, तो this will be 15,000 रुपीज, अगर आप इसको solve करेंगे, तो इसका आपका answer आएगा, 40,000 रुपीज, तो यह 1,10,000 हो गया, 1,10,000 में से आपने 40,000, 70,000 माइनस किया, 40,000 रुपीज का आपका क्या है, inflow या outflow, हाँ जी बच्चों, so this will be an inflow, 40,000 रुपीज, this is going to be your correct answer, अगर, again I am saying that, इसमें मैंने डिटेल में करवाए, एग्जाम में आपको इतना detail में नहीं करना है, आपको फटा-फट, प्लस माइनस करना है, अपने माइन में और आपको करते जाना है, तो you don't have to write all these things, आप सीदा यहाँ पर प्लस माइनस कीज, अपने माइन में क कीजे और इसका अंसर ढूंड लेजे, बूविंग ओन तो the next question over here, A, B, C and partners with equal profit sharing ratio, A, B, C partners है और उनका profit sharing ratio कितना है, इक्वल है, ता इस 1 is to 1 is to 1, their fixed capitals are 30,000, 25,000 and 30,000 respectively and C has decided to take the retirement over here, A and B decide to continue the partnership firm and change their profit sharing ratio to their capital ratio, यानि कि जितने में वो capital लेकर आए हैं, उतने में उनका change हो जाएगा नया ratio over here, what is the gaining ratio of A, gaining ratio of A and B आपने इसमें धूंड ना है, देखिए बचो, new ratio क्या होएगी इसमें, 30,000 is to 25,000, यह मैंने करके रखा हुए, is 6 is to 5 over here, old ratio कितनी है आपकी, 1 is to 1 is to 1 over here, तो gaining ratio क्या होता है, new ratio minus old ratio, तो A के लिए आपका क्या आएगा, 6 by 11 minus 1 by 3, similarly अगर आपने B के लिए देखना है, तो 5 by 11 minus 1 by 3, so this will give you your gaining ratio, again I am saying you, आपने इसमें smart work करना है, smart work कैसे करना है, जब आप A के लिए निकालोगे, तो यह आपका 7 by 11 आजाएगा, अगर आप options में देखोगे, तो 7 के साथ सिरफ A की option यहां पर आ रही है, you don't have to go and solve for B over here, smart work again, you will straight away take the correct answer over here and move on to the next question, out of the following, when will the need for valuation of goodwill does not arise, straight question है, theoretical based questions है, अगर मैंने जो आपको कल बात बता है, यहां पर रट्टाफिकेशन या रोट लेर्निंग पर हम ध्यान नहीं दे रहे है, हम यहां पर conceptual clarity पर ध्यान दे रहे है, straight away questions पूछे गए है, अगर हम इसमें clear हैं अपने concepts में, so these questions are going to be a piece of cake for us, लेकिन अगर हमने रट्टाफिकेशन किया है, हमने इसकी कोई understanding नहीं किया, these questions can, you know, be a deathbed and we'll be away from our dream university, तो valuation of goodwill का बराइज होती है, जब admission of a partner होता है, yes, तब हम evaluate करते हैं अपनी goodwill, जब partner retire होता है, very good, yes, death of partner, और partners, yes, तो dissolution, आपकी जो firm है, partnership firm जो है, dissolve हो रही होती है, तब हमें यहाँ पे goodwill की ज़रूरत नहीं पड़ती है, so, I will say dissolution of the partnership firm, अगर आपका भी answer यही था, तो well and good, let's move on to the next question, अगर नहीं, so you need to go back and revise your concepts again, question number 7, which command reverse the last action performed in the worksheet, यह बहुत ही straight away question है, यह मुझ से पहले तो शायद आप ही लोग बता देंगे, है न, control Z, control P, control Y, control C, so control C आपको copy करने के लिए होते है, control P, print out के लिए होते है, control Y, if you want to copy the last sentence and then control Z, Z, जो कि आप अपनी assignments बनाने के लिए बहुत जादा करते है, control Z, है न, life में control Z option, नहीं होता है, जिसमें, you can do, undo the last action of your life, in which of the following cases, the claim is valid if the partnership agreement is silent, partnership से straight questions आरे है, बिलकुल straight, there should be no mistake in these questions, again I am saying that these are conceptual based questions, Sanjay is an active partner and wants a salary of 1 lakh rupees per year, देखी बच्चों, partnership deed जो है, जब वो silent होती है, तो हमारे को कुछ चीजे allowed होती है, कुछ चीजे नहीं allowed होती है, partnership deed हम बहुत अच्छे से detail में करेंगे, लेकिन फिलहाल इस वक्त क्या आपको लगता है कि Sanjay, अगर उसको salary चाहिए वल्ला परियर की उसे मिलेगी, अगर partnership में हमें कुछ नहीं दिया हुआ, तो बच्चों जो salary and remuneration of partners है, वो नहीं मिलता है अगर partnership deed आपकी silent है, Monica had advanced a loan to the firm and claims interest at 10% per annum, advance on the loan, अगर partnership deed silent है, तो आपको 6% per annum के हिसाब से मिलेगी, not 10% per annum के हिसाब से, तो first option and second option are wrong over here, Sanjay and Monica have contributed rupees 2 lakh and 5 lakh as capital respectively and Monica wants an equal share, क्या ये पॉसिबल है, अगेन one minute pause, सोचिये जरा, partnership deed अगर silent है, और Monica, एक partner जो है, equal share मांग रहा है, in the partnership and the partnership deed is silent, will, is she liable, क्या उसे मिलेगा, yes, very good, so third option is the correct option over here, last option भी देख लेते है, Monica wants an interest on capital to be credited at 10% per annum, interest on capital generally partnership deed में अलाओ नहीं है, लेकिन अगर आपने partnership deed में specifically ये clause डाला है, only then this will be allowed, so out of these options, third option is correct over here, Read the following facts about the admission of a partner, a new partner acquires his share from the old partners that reduces the old partner share in profit, the partner's capital must be adjusted so as to be proportionate to their new profit sharing ratio, assets and liabilities may be revalued and reassessed on the admission of a partner, adjustment for reserves and accumulated profit and losses is done, profit sharing ratio of existing partners may change on the admission of a new partner over here, choose the correct from the given below, again बच्चों ये straight question है, lengthy question है, जिसको reading करने के लिए आपको time चाहिए, लिकिन जैसे जैसे हम read कर रहे है, let's revise what they are asking, so admission of a new partner, a new partner ने acquire कि अपना share from the old partners, जिससे कि जो old partners का share है in the profits, वो reduce हो गया, is it possible, yes, this is possible, the partner's capital must be adjusted, so as to be proportionate to their new profit sharing ratio, जो वो अपनी नहीं capital लेकर आ रहे है, वो ऐसे होनी चाहिए, क्योंका profit sharing ratio के हिसाब से होनी चाहिए, now again जो हमने last question किया और ये question जो हमने किया है, इसमें काफी जादा similarity है, so this is the wrong option of here, again आपको partnership deed, जो first two three pages है, आपके partnership fundamentals के, अगर आपने उसको बहुत thoroughly किया है, this question is going to be piece of cake for you, assets and liabilities may be revalued and reassessed, yes, they are, adjustment for reserves and yes, हम करते हैं, adjustment, profit sharing ratio may change, absolutely correct, तो एक सिरफ B ही इसमें correct है, तो अगर मैं देखूं इसमें A, B, C, D, E, B, C, D, E, C, D, E, C, D, E, A, C, D, E only, तो इसमें ऐसे दो options हैं, जिसमें B नहीं है, तो ये दो तो मेरे eliminate हो गए हैं, तो आप इसमें मैंने सिरफ चेक करना हैं कि, is A correct, yes, A is correct, तो हमारा जो 4th portion है, इसमें correct हो जाएगा, again, elimination के through, you can go ahead over here, now, let's move on to the next question, identify the ratio that is not computed for evaluating the solvency of the business, ऐसी कौन सी ratio है, जो solvency of the business में help में ही करेगी, इसमें 4 options आपको दिये गए हैं, Debt Equity Ratio, Proprietary Ratio, Operating Ratio and Interest Coverage Ratio, तो Solvency Ratio में Debt Equity Ratio आती है, Proprietary Ratio भी आती है, Interest Coverage Ratio भी आती है, तो correct answer over here is, your operating ratio जो आपको activity या efficiency के बारे में explain करती है, इसका solvency से कोई दूर-दूर का नाता नहीं है, अगर आप ratios में कमजोर हैं, प्लीज लेट उस नो, we are going to revise these concepts also, but according to me, this was a very straightaway question, इस में आपकी गलती नहीं होनी चाहिए थी, moving on to the 11th question, a company can buy its own shares, एक company अपने shares buyback कब कर सकती है, the debt equity ratio is not more than 1 to 1 after the buyback, the amount of buyback in shares in any financial year not exceeding 20% of the paid up capital and free reserves, partly paid up capital, partly paid up shares are considered buyback, articles of association must authorize and special resolution has been passed for the buyback of share, तो ऐसी कोई भी condition आपकी buyback के लिए, मैंने नहीं सुनिया अज तक, और सिरफ और सिरफ आर्टिकल अशोसेशेशन में इसका provision दिया होना चाहिए, और एक special resolution से हमने इसको pass किया होना चाहिए, तो वी कें buyback our own shares over here, buyback में बच्चे ध्यान से हम पढ़ेंगे, इसमें कोई गलती नहीं होनी चाहिए, इसका theory और accounting point of view दोनों ही important है हमारे लिए, moving on to the next question from the following, identify the items that are payable to the retiring partner if mentioned in the deed, that means हमने retiring partner को क्या-क्या pay करना है, अगर वो deed में mentioned है, तो that means हम यहाँ पर सारी possibilities लेके चल रहे है, credit balance of his or her capital or current account, yes, share of goodwill, very good, goodwill का share उसको मिलेगा, goodwill of the firm, are we going to give to a retiring partner, देखें इसमें firm का अभी कुछ closure नहीं हो रहे है, सब एक पार्टनर रिटायर हो रहे है, so we know we are not going to give the goodwill of the firm, share in revaluation of gains and loss, yes, and share in accumulated profits or reserves, yes, तो इसमें C जो है, is not the correct option over here, again अगर हम देखें, तो C जो है, इसमें, दो options में नहीं आ रहा है, 1 and 2 में अगर हमारे को clarity है, that the D and E are correct, then it is going to be easy for us, कई बार ऐसा होता है कि, जब भी हम eliminate करते हैं, तो हमारे पास दो options रह जाते हैं, बच्चों, अगर आपको D और E में clarity नहीं है, then I would suggest कि, आप ये questions skip कीजी, लेकिन अगर आप बहुत clear है, बहुत sure है, then I would say कि, ये आपके लिए बहुत easy question था, आप इसको ज़रूर attempt कीजी, और अपना जो time है, save करके next question पर move कीजी, क्योंकि इतने lengthy questions को पढ़ने के लिए, आपको approximately one minute लग रहा है, अगर ये आपको साथ के साथ नहीं solve होने, that one minute is wasted over here, W limited has given you the following information, तो W limited की machinery जो है, 50,000 opening balance है, closing balance दिया हुह है, accumulated depreciation का opening closing दिया गया है, machine costing 25,000 with accumulated depreciation of 15,000 was sold for 13,000, तो हमने इसमें क्या बनाना है, cash flow from investing activities इसमें हमने create करना है, तो इसमें हमें बच्चों फटाफट machinery account बनाना पड़ेगा, machinery account बनाने के लिए, machinery is going to be an asset over here, यहाँ पर आपका debit आएगा, यहाँ पर आपका credit आएगा, if I look back, what were the opening and closing balances, आपका opening balance 50,000 है, closing balance 60,000 है, तो आपका यहाँ पर आएगा, two balance brought down, 50,000, and by balance carried down, 60,000 रूपीज, अब हम देखते हैं, accumulated depreciation के machinery account में आएगा, नहीं, उसका अलग account बनेगा, लेकिन फिलाहाल हमें इतनी ज़वद नहीं लग रही है, this can be done without this, अब एक machine को sold किया गया, 13,000 रूपीज के लिए, यानि कि इसके against हमें cash कितना मिला, 13,000 रूपीज का, उस machine का cost कितना था, उस machine का जो cost था, बच्चे, वो था 25,000, लेकिन इस पर accumulated depreciation, जब हमने minus किया, which is worth 15,000 रूपीज, तो ये 15,000 हमने 25,000 में से minus किया, तो उसकी worth कितनी रहे गए बच्चो, 10,000 रूपीज, यानि कि 10,000 की जो machine है, हमने 13,000 रूपीज की sellout की है, तो इसको देखिए, इसको आप कैसे करेंगे, सबसे पहले आपको cash कितना मिल रहा है यहां पे, 13,000 का यहां पे आपको cash मिल रहा है, अगर हम यहां पे देखिए, उस पे accumulated depreciation कितना था, accumulated depreciation आपका आगया, यहां पे 15,000 रूपीज, और कितना profit हुआ, 10,000 की machine हमने 3,000 में sell की है, तो यहां पे आपका आगया profit on sale, अगर loss होगा तो वो आपका right hand side पे जाएगा, 3,000 रूपीज, अब आपने इसको tally करना है, और यहां पे आपने balancing figure निकालनी है, तो करके देखते हैं इसको, 28 plus 60,000 is 88,000 रूपीज, आपका यहां पे total आया, this is also 88,000 रूपीज, 88,000 में से 50,000 आपने 53,000 माइनस करने, तो फट फट करते हैं इसको 5 and 3, तो this is going to be a 35,000 रूपीज, यहां पे आपका balancing figure है, this is a star figure और the balancing figure over here, तो यहां पे आपने क्या किया है, यहां पे आपने purchase किया होगा बच्चो, तो यह आपका outflow हो गया, is it clear, तो यह आउट फ्लो में आपका negative आएगा यहां पे, तो this is going to be, तो बच्चों यहां पे हमें 35,000 का amount मिल चुका है, अब देखें यह हमें कैसे अपने जाल में फसाता है, तो 22,000, 22,000, 35,000 and 13,000, जैसे ही बच्चों ने 35,000 वहां पे account का figure निकाला, यहां पे 35,000 बच्चे correct करके आगे बढ़ लेते हैं, तो thinking that this is the correct option over here, लेकिन they are asking about the cash flow from investing activities, तो cash flow from investing activities के लिए, अगे आप परफॉर्मा बनाएंगे, investing activities, हमने यहां पे बच्चे कुछ चल भी किया है, हमारा purchase तो हमने निकाल लिया, purchase is 35,000 रुपीज ओवे हैं, 35,000 रुपीज जो है आपका purchase आ गया, तो लेकिन सीधा हम यहां पे 35,000 नहीं करेंगे, क्योंकि हमने sale भी किया है, क्या sale किया है, old machinery sale किया है हमने, तो यह sale को हमने क्या करना है, add back भी तो करना है, 13,000 रुपीज, तो यहां पे जो हम 35,000-13,000 करेंगे, तो वी आपका अउट फ्लोव और 22,000 रुपीज, अगें दे कोशन वा स्ट्ट अभाई, फोरवड, लेकिन एक लास में ट्रिक था, और बचे जल्द बाजी में, गलत ऑप्शन करेक्ट करके आते हैं, और यहां थे थिंग की हमारे नंबर कैसे कट गए, तो इस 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 दे रीजन, तो रीड दे कोशन वेए कैफुली, दे आ नाट आसकिंग अबाट कितना टोटल कैश पर चीज था, या बैलंसिंग पिकर था, दे वर आसकिंग अबाट दे कैश फ्लो फ्रॉप फ्रॉप इन्वेस्टिंग अक्टिविटी इस ओवर हेर, हां जी बचो, लेट्स लुक एट दे नेक्स कोशन ओवे हैं, माच दे लिस्ट, इसमें बचो जादा टाइम नहीं बिताना है, हमें, जैसे ही हमें दो या तीन ओप्टन कल गलती है, जैसे ही हमें, दो या तीन ओप्टनलान सर्फ्रॉप इन्वीन क्टी अप्ठ जा ने graph chain उज्थ औरर उसको सूइस सब्सट अवे उप्ट इस हमनेग माच करते जाना है, तो loss on revaluation क्या होगा बच्चे, loss on revaluation is always debited to the old partners in the old ratio over here, तो A के साथ हमारा 4 बन गया है, A4, profit on revaluation is always credited to the partners over here, तो B1 हो गया है, premium brought in by the new partners over here, एक बड़ी देखें आपको A4, B1 कहीं पर मिल रहा है, एक straight away option हमें यहां पर आ रही है, A4, B1, जिसमें लिखा गया है, 3 में brought by new partners, credited to the old partners in sacrificing ratio, yes that is correct, तो C का 3 है, on the death of the partner profit brought, तो यह आपका suspense account में जाएगा, अगे यह question पहले भी आपसे पूछा गया था, यह दुबारा आया है, यह question, अगर यह topic आपका miss हुआ है, तो आपके दो questions खराब हो सकते रहे हैं, तो किसी भी topic को आप छोड़के नहीं जाएंगे, profit and loss suspense account आपको पहले भी पूछा गया है, और आप दुबारा match of the following में यह चुपा हुआ है, तो please, please pay attention to all the topics over here, so 2 is going to be the correct option over here, identify the key that allows access to the system, आपने कोई computer system खोलना है या कुछ भी आपने कोई workbook खोलनी है, उसका access आपको चाहिए, तो आपको क्या चाहिए, security चाहिए, encryption चाहिए, software चाहिए, या password चाहिए, तो बचो, security क्या होता है, security key जो है, बनाई जाती है, encryption जब आप data, वो encrypt करके आगे भीजते हैं, software जिसके through आप ये सब काम कर रहे हैं, so the last option, password will be the correct answer, इसमें जादा टाइम मुझे नहीं लगता, आप लोगों नहीं लगाया होगा, this is a very easy question, और ये cash से direct question आप से पूछा गया है, identify those debentures on which no interest will be paid or provided, debentures का question है, again theory, theory भी आ रही है और practical भी आ रहा है, तो दोनों ही important है, ऐसे कौन से debentures हैं बचों जिन पर हमें interest देना compulsory नहीं है, debentures issued to underwriters, debentures issued for cash, debentures issued to ventures, debentures issued as collateral security, तो बचों अगर हम underwriters को दे रहे हैं, तो कोई हम नया category of debenture नहीं देते हैं, debentures issued for cash, और bank account, whatever, debentures issued to vendor, ये भी normal debentures होगें, लेकिन जब भी हम collateral security के लिए किसी को भी, collateral security कब होगी बचों, आपने किसी से long term loan लिया हुआ है, उनको आप कोई भी asset जो है, गिरवी रखके दे रहे हो, इसमें, long term loan में, तो हो सकते हैं, इसमें आप debentures issue करके दे रहे हो, principle plus interest, इसको हर महीने या हर साल पे कर रहे हो, yes or no, तो कर रहे हैं, तो आगर मैंने इसको debentures issue किये हैं, और debentures पे interest पे करना is also compulsory, तो क्या मैं दो बड़े interest इसको पे करूंगी, no, not at all, तो debentures issued as collateral security is going to be our correct answer over here, I hope the concept is clear with you, again when we are doing the debentures theory, we are going to cover these small points also over there, complete the sequence, तो आप हम यहाँ पे sequence बनाना है, I will suggest कि जैसे जैसे आप करते जा रहे हैं, आप पढ़ते जा रहे हैं, आप साथ साथ में इसको solve करते जाएं, और साथ में आप नदर भी रखियें यहाँ पे, जैसे देखिए अगर आप A, B, C, D, E, D, A, E, C, B, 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 C, D, A, E, C, D, A, B, E, यहाँ की कोई जादा confusing इन्होंने options नहीं रखियें, जैसे हैं आपको first two letters of the answer आपको मिल जाएंगे, I will suggest कि आप फटा-फट अपना answer टिक कीजिए, और उस move on कीजिए, कई बारी options बहुत close होती हैं, we will discuss that also how to solve it, उस case में आपको कई बारी third या fourth line तक भी जाना पड़ता है, if it is appropriation, तो किसके लिए, एक मिनट, sequence हम किसके लिए कर रहे हैं, partnership, partnership deed में, interest on capital has been provided, again, straight away question, but available profits are not sufficient to provide the full amount of interest on capital, हमने partnership deed में interest on capital allow कर दिया है, लेकिन जो हमारा profit है, वो इतना sufficient नहीं है, कि हम interest on capital पूरी amount पर दे सके, तो क्या steps follow हूंगे इसमें, if it is appropriation, calculate interest on capital for all partners at the given rate, divide the available amount in the capital ratio among the partners, calculate the ratio between the capital of a partner, ये point जो है, obviously B के पीछे जाएगा, पहले हम calculate करेंगे, फिर हम divide करेंगे, consider the partnership deed and decide whether interest on capital is a charge or an appropriation and consider the available profits, I think this is going to be the first option over here, पहले आपने partnership deed में देखना है, कि ये जो interest on capital है, ये charge है कि appropriation है, अगर ये charge है बच्चों तो ये question ही invalid है, क्योंकि चार्ज है तो आपको देना ही पड़ेगा, आप loss में जा रहे हैं, लेकिन अगर ये appropriation है, I think we write this, if it is appropriation, so this is going to be the first option, and this is going to be the second option, तो D और A, D और A से हमें कुछ मिल रहे हैं, यहां पर D और A से हमें यहां मिल रहे हैं, एक बड़ी हम फिर भी verify कर लेंगे, लेकिन exam में अगर हम यहां तिक पहुन चुके हैं, और हमें clarity है, कि इसमें कोई हमारे को trick नहीं किया गा है, तो we can mark this and go ahead, but still let's look at it, D and A हम ने कर लिया है, consider the available profits, yes, this is going to be the third option over here, C, फिर हम calculate करेंगे, और फिर divide करेंगे, A मैंने आपको पहले ही बता दिया था, तो this is going to be 4 and this is going to be 5 over here, अगर options बहुत जादा close दी गई है, suppose D, A, B, C, E, इस तरीके की एक और option आपको दी गई है, और इन दोनों में आपको करना है, तो बच्चों आपको last तक जाना पड़ेगा, या 3rd या 4th लाइन तक जाना पड़ेगा, लेकिन अगर आप 1st 2 steps mark करके, आप देखेंगे अपना answer, किसी भी option के साथ match कर रहा है, एक बड़ी quickly आप glance कर लेंगे, कि सारे options सही जा रहे हैं उसमें या नहीं, and you can move on, so this question can also save you time, if you are clear, कि आपको ये कैसे attempt करना है, in a partnership firm, partners share profit and loss in the ratio of 3 to 2, if the firm has incurred a loss of 10,000 during the year, then they calculate the amount of rupees 10 to be shared by the partners, अगर वो profit 3 to 2 में share कर रहे हैं, तो loss वो किस ratio भी share करेंगे, yes, save ratio 3 to 2, why are we going to change that, according to the profit sharing ratio, ना वो equally करेंगे, क्योंकि उनका already profit sharing ratio बना हुआ है, gaining ratio, sacrificing ratio, कोई admission नहीं है, कोई retirement नहीं है, तो इस case में, straight away again, this is a star question, very simple, very straight forward, अगर ये question भी आपका गलत औरे बचे, आपको concepts बहुत अच्छे से, बहुत जादा थरली revise करनेगी, जोद परेगी, which of the following will be added to the operating profit, before working capital changes, while preparing the cash flow statement, from the indirect method, तो cash flow statement, cash flow statement का, I think ये 50 assets question है, बहुत ही direct question आपको दिया गया है, operating profit, एक question हमें, financing activity से आ चुका है, एक question investing activity से आ चुका है, आप ये operating profit के बारे में हम से जानना चाहता है, कि working capital changes, before working capital changes होंगे, तो हमने क्या करना है, increase in trade receivables, क्या होंगे, minus होते हैं, decrease in inventory by 50,000 रुपीज, देखो ये decrease हो रहा है, decrease in current asset, increase in prepaid expenses, ये भी आपका minus होगा, decrease in trade payables by 20,000, ये भी आपका minus होगा, तो straight away question आपका यहाँ पर, clear हो रहा है, cash flow statements है, identify the correct sequence, where a new partner is to bring proportionate capital, एक ऐसा sequence आपको देखना है, जिसमें जो नया partner है, उसको proportionate capital अपनी लेकर आनी है, तो इसमें बच्चों आपने बताना ही कि क्या होगा, calculation of capital balance of old partners, preparation of revaluation account, determination of revaluation gain or loss, presentation of treatment of goodwill, and calculation of capital to be brought in by the new partner over here, तो again, आप देखिए, I am giving you one minute over here, let's see अगर आप इसको solve कर पा रहे हैं कि नहीं, options जो है, D से दो start हो रही है, DB या DC, अगर आप first two options में ही पता दोगे कि आपका इसमें correct answer, correct sequence कौन सा है, then you don't have to worry about anything, हाँ जी बच्चों, तो इसमें आपका जो है, determination of revaluation account, straight away determination of revaluation gain या loss, आप यहां पे करने वाले हैं, तो C option आपका, पहला option होगा, I think, हाँ we can straight away say that, C के बाद preparation of revaluation account आपका जाएगा, then आपका जाएगा, presentation of treatment of goodwill, and then calculation of capital balance, इसमें जाएगा आपका, and last आपका यहां पे, calculation of capital to be brought in by the new partner, so this is the correct option over here, that we are going to look at over here, which of the following will be shown on the credit side of the diseased partner account, diseased partner account अगर बनता है, तो उसके credit side पे आपका क्या जाएगा बच्चो, तो इसमें again यह straight away question आप से पूछा गया है, अगर यह आपको diseased partner account नहीं आता है, drawing till date of death नहीं आएगा, and interest on capital till date of death, this will be the correct option over here, do we have AC and E, yes AC and E are there over here, again if you want to see disease partner account में क्या आएगा, balance brought down, interest on capital, salary commission, and distributed profits, revaluation account, gaining partners, capital account, profit and loss, suspense account, यहां पर आएगा आपका, कुछ undistributed losses है, revaluation account अगर loss है यहां पर, goodwill account return off आएगा to drawings, see goodwill return off आपको दिया गया था, लिकें goodwill return off आपका debit side पर आ रहा है, and they have specifically asked की credit side पर कौन सा आएगा, so this mistake could have been done by anybody, पर हमने question को दिहान से देखना है, interest on drawings, again debit side पर आपका आ रहा है, profit and loss suspense account, and diseased executors account over here, you can have a look at this account again, and just thoroughly revise, no need to ratify this account over here, आपको सिरफ एक basic understanding चोहिए, कि क्या debit हो रहा है और क्या credit हो रहा है, यहां पर, match the list over here, again match the following, बहुत जादा, I think CUET का लिए बहुत जादा, important है, interest on capital, gaining ratio, sacrificing ratio, revaluation of assets, liabilities, interest on capital कब देंगे आप, हाँ जी, admission of a partner की case में देंगे, profit and loss in the old profit sharing ratio, continuing partner, या फिर when partnership deed specifically provides it, एका सीधा सीधा हमारे साथ, 4 आ चुका है, then gaining ratio, gaining ratio कब होगा, admission of a partner, or a continuing partners, तो जब कोई partner, छोड़ के जा रहा है, और आपको कुछ gain हो रहा है, तो that means, B के साथ आपका 3 आ चुका है, sacrificing ratio, existing partners ने, जब नेयाव आपका partner, admit किया, तो यहाँ पर आएगा, revaluation of assets and liabilities, profit and loss in the old profiting ratio, यहाँ पर आपका D2 आ चुका है, तो अगर मैं देखूं, तो A4 पर ही मेरा, वैसे तो answer यहाँ पर click कर देना चाहिए, पर मैं बाकी के यहाँ पर confirm कर सकती हूं, कि क्या यह सही है, हाँ जी, बिल्कुल सही है, A4 पर otherwise you could have gone ahead, and marked and saved your time also, मैं लेखूं, C Limited has made a profit of Rs. 10,000 after charging depreciation of Rs. 2,000 on asset, transfer to general reserve Rs. 3,000, return of goodwill Rs. 700, profit on sale of asset Rs. 300, increase in debtors Rs. 300, again very direct question, increase in creditors Rs. 600, increase in prepaid expenses Rs. 20, Rs. 30, decrease in outstanding expenses Rs. 200, what will be the cash from operating activities, again cash flow statement, a direct question है, इसमें जो आपका time लगेगा, I don't think आपको यहाँ पर समझना है, यह कुछ सोचना है, straight away आपकी calculations आएगी, जो time लगेगा आपका calculations में लगेगा, अगर उसमें कोई गलती है, then you have to be thorough with it, इसका answer आपका 15,480 आएगा, अगर हम देखें तो 10,000 में हम क्या क्या add back कर रहे हैं, 10,000 rupees में हम यहाँ पर आपका depreciation जो write-off किया गया है, वो add back होगा, general reserve हमने जो दिया है 3,000 वो यहाँ पर add back होगा, then we are also going to add back goodwill, return of goodwill 700 rupees यहाँ पर यह add back होगा, profit on sale of asset यह आपका minus हो जाएगा बच्छो, increase in debtors will also be subtracted over here, increase in creditors add back होगा, increase in prepaid expenses again that will be minus over here, and our decrease in outstanding expenses that will be added back over here, so this is going to give us 15,480, make sure your calculations are correct over here, again this is a very easy and straightforward question, identify the term that indicate excess of expenditure over income in case of not-for-profit organization, अगर आपका expenditure, अगर आपका खर्चा जो है, आपकी income से ज़्यादा है, तो आप केस में आप इसको क्या बोलते हैं, तो इसको payment तो नहीं बोलेंगे, expenditure भी नहीं बोलेंगे, deficit and loss, so we have narrowed down these two choices over here, अब एक basic concept है, not-for-profit organizations का, क्या नाम है, not-for-profit है, नहीं भी पढ़ा, तो भी आप इस पे कैसे दिमाग लगा सकते हैं, यह ऐसा यह organization, जहां पर profit आप नहीं कमा रहें, जब आप profit नहीं कमा रहें, वहाँ पर loss भी नहीं हो सकता, एक तरीका यह है, बाकि अगर आपने थूरी की वह हैं, तो you know the straightaway answer is, deficit and loss will not be there, जो organization profit नहीं कमा रहें, वह loss में भी नहीं जाएगी, अगर आपका expenditure ज़ादा है, income कम है, तो आप उसको deficit कहेंगे, separate disclosure of cash flow arising from financial activities is important, because, again financial activities की थेओरी पुछी गएंगे, कि हम cash flow में financial activities को क्यों calculate करते हैं separately, it is useful in predicting claims on future cash flows by providers to the fund, to the enterprise, yes, तभी हम financial activities calculate करते हैं, तो कुछ कोशन आपने देखा, elimination की थू कर रहे हैं, हम कुछ कोशन हमें सॉर्व करने पड़ रहे हैं, कुछ कोशन में हमारा सारा ही knowledge जो है, test out हो रहे हैं, so CUET is, this is how the exam is going to be, identify the saline features of income and expenditure account from the following, again income and it's not for profit organization, कई बच्चे मुझे कहें चुके कि मैम इसमें हम बिल्कुल 0 है, don't worry, we are going to revise it, tomorrow you have to join me on Monday, every day, in fact at 6 to 7 p.m. लेकिन फिर्स तो 3 देज हम not for profit organization को देने वाले हैं, उसकी theory और उसकी numericals thoroughly हम करने वाले हैं, so if you don't know those parts, please join us tomorrow at 6 to 7 p.m. तो अब income and expenditure account में आप देखिए, it is prepared on accrual basis, yes, जो income and expenditure account है, वो accrual basis पे दिया जाता है, it includes both revenue as well as capital items, तो देखो बच्चों, income and expenditure account आपका profit and loss account के similar होगा, क्या profit and loss account में आप revenue और capital दोनों include करेंगे, सोचिए, please let me know, it is prepared after ticking into account the additional information regarding outstanding prepared expenses and depreciation, yes, its result is in surplus or deficit, अभी हमने दिखा, ना profit कमारे हैं, हमना loss कमारे, तो हम क्या कमारे हैं, surplus or deficit, अगर आपका expenditure कम है income से, तो आप surplus में है, अगर expenditure जाद है income से, तो आप deficit में है, same question दुबारा से mold करके दिया गया है, that means अगर आप कोई topic मिस कर रहे हैं, तो यह आपका second question गलत हो सकता है, it is prepared with the help of receipt and payments account, yes, तो कौन सा option इसमें गलत है, B, तो अब आप देख लेजिए, A, B, C, D, A, B, C, सभी में B आ रहा है, इस option में B नहीं आ रहा है, बाकी options हमने करके देख लिये है, as per the schedule 3, यह question तो आप नीद में भी, I think you should be able to solve it, this is such a straight forward question, और इसमें आपकी, मतलब कि एक mind map होता है, आपकी straight away आजाना चाहिए, कि यह क्या sequence आने वाला है, non-current liabilities, non-current assets, shareholders funds, current assets and current liabilities, तो हम किस्ते शुरू करने वाले है, shareholders funds से, shareholders funds हमारा authorized capital, paid capital, reserves and so plus, यह सब हमारा shareholders fund में जाएगा, फिर आपके यह आते, non-current liabilities, जो आपके long-term loans आपने बॉरू किये हैं, from the banks, from the institutions, or the individuals, then we are going to have the current liability over here, then we are going to have non-current assets over here, non-current assets में आपके, क्या आजाएंगे, tangible and intangible assets, that means fixed assets, एक तरीके से आपके आजाएंगे, and current assets over here, क्या हमारा कोई option यहां से, C से शुरू हरे है, C से देखो बच्चो, हमारे पास दो options हैं, तो C के बाद A करेक्ट आ रहा है, तो हमारे बाद, 3rd, E, TAE, तो यह वाला जो है, तो हमने यह 3 points तक solve, और अगर हम करेंगे, तो विल भी comfortable enough, to eliminate the other over here, तो A और B तो हमारा, A से तो हमारा कुई भी option नहीं स्टार्ट हो रहा है, C से ही स्टार्ट हो रहा है, तो यह आपका जो depth of knowledge है, जो आपका variety of knowledge है, दोनों ही important matter करता है, current maturity of long term debt, security premium, outstanding salary, premium on redemption of debentures, non-current liability है, short term borrowings है, other current liabilities है, reserves and surplus है, जो मुझे directly straightforward, outstanding salaries कहां जाएगा, current liability में जाएगा, securities and premiums कहां जाएगा, reserves and surplus में, C 3 आ रहा है मेरा, और B 4 आ रहा है, क्या मेरे पास कोई ऐसा option है, B 4 के मेरे पास दो options है, लेकिन C 3 का मेरे पास एक ही option है, तो I think this is going to be correct, पर हम एक बरी फिर भी देखेंगे, कि what we are going to do, premium on redemption of debentures, कहां आपका जाएगा आपका बच्चे, other non-current liabilities में जाएगा, तो यहाँ पर क्या D 1 है, और यह देखो, current maturities of long-term debt, short-term borrowings, यह कैसे possible है, तो यह current time period में mature होने वाली है, debt तो long-term है, तो यह long-term borrowings में जाना चाहिए, short-term borrowings में नहीं चाहिए, लेकिन यह जो है, आपका current time period में mature हो रहा है, तो this is going to be A2, so this is, all the options are correct, अगर हम directly भी हमें यहाँ पर दो options पता चल गई थी, तो हम उसके through be eliminate करके, अपना answer solve कर सकते थे, how many blank worksheets are shown by default when a new workbook is created, जब हम workbook बनाना शुरू करते हैं, तो हमारे को कितनी blank worksheets दी जाती है, टेकनिकल कोशन है, लेकिन ऐसा नहीं है, जो आपने नहीं किया, तो अगर आपने ध्यान दिया होगा, तो it is 3 over here, जब हम cash करेंगे, तो उसमें हम अच्छे से thoroughly इसकी theory करेंगे, On 1st July, Centaur Limited issued, 25,08% debentures of Rs.100 each, as collateral security to the first level bank, against loan dues of Rs.20,000, यानि कि आपका loan जो था, 20,00,000 का था, लेकिन आपने इसमें collateral कितनी दिया है बच्छो, 25,00,000 का debentures issue करके दिया है, 8% पे, तो how much amount will be shown in the balance sheet, balance sheet में आप क्या दिखाने वाले हैं, balance sheet में आप क्या दिखाएंगे, 25,00, 20,00, या दोनों चीज़े, तो दोनों में से एक चीज़ी आएगी बच्छो, तो 45,00,000 और 70,00,000 ये तो आपके options बिल्कुल ही गलत हो गई है, अब आप देखिए, ये collateral का second question है, collateral security का आपको पहले भी एक direct question आया हुआ है, तो collateral security पे अगर आपको जादा, collateral security of debentures पे आपको ज़्यादा clarity नहीं है, तो ये question भी आपके लिए difficult होने वाला है, लेकिन इसका क्या answer है, 20,00,000 रुपीज, यानि क्योंकि हमने इस पे interest नहीं देंगे न बच्चे, हमने उसको issue करके दे दिया, लेकिन हम इस पे interest नहीं देने हैं, नहीं हमें कोई proceeds आएं 25,00,000 रुपीया, तो यहाँ पे हम अपना loan ही दिखाएंगे, long term borrowings में, is it clear? When a company issues shares in open market, and the amount is payable in installments, जब कोई company shares को करती है, issue open market में और installments में मांग रही है, what is the sequence of amount demanded by the company, again theory of shares, straightaway question है, इसको बिना पड़े ही आप solve कीजिए, I think this is very very easy, सबसे पहले आपका क्या आते हैं, आप क्या मंगवाते हैं, application money मंगवाते हैं, application money के बाद, जब आपको allotment हो जाती है, फिर आप उसके बाद क्या करते हैं, allotment money आपने दिया, पहले आपने apply किया, कि मुझे इतने share आप अपनी company के दे दीजी है, अगर वो आपको allot हो जाते हैं, अगर over subscription है, कोई proportionate basis पे आपको allotment होती है, फिर उसके basis पे आपको क्या आता है, calls आती है, so these calls can be, what are they known as, first call, second call, first and final call, कुछ भी इसका नाम आप दे सकते हैं, क्या हम इसको solve कर सकते हैं, application money, transfer to share capital account, यह आपका क्या बन गया बच्चो, first option, over here, then allotment money, due allotment money received, तो पहले due होगा कि पहले receive होगा, your account student, you should be very clear on this over here, due होगा कि receive होगा, over here, देखो यह सारी options, उनों ने D के साथ ही start की है, तो यह हमें end तक solve करनी उपड सकती है, तो allotment money due, D E, D E के मेरे पास यहाँ पर two options है, two options जो है मेरे eliminate हो चुके हैं, यहाँ पर, D E, उसके बाद क्या आएगा, C allotment money received, yes, फिर again क्या due हो रहा है, फिर money due on calls, तो B आएगा बच्छो इसमें, and last में money received on calls, D E C B A, this is going to be your correct answer over here, इसमें आपको बहुत close options दिये गए थे, तो this you could have done, with the help of solving till the last point, but यह बहुत easy question था, you should have been able to do very easily, and बच्छो, again C U E T की preparation जो है, हमारे चनल पे free of cost हो रही है, तो you can join us every day for all the subjects, general testing, Hindi, English, commerce, all the subjects will be covered over here, is it clear? बच्छो, let's move on to the next question over here now, capital gain tax paid on sale of fixed assets should be classified as, जो capital gain tax हम पे करेंगे on sale of fixed assets, again a straightaway question आपको पूछा गया है, क्या यह cash inflow from operating activities है, यह cash outflow from operating activities है, यह cash inflow from investing activities, यह cash outflow from investing activities है, जब capital gain tax आप पे कर रहे हैं, तो this is definitely going to be an outflow of the activity, इसमें तो हम inflow तो, यानि कि यह वाली जो options है, straight away हमारी गलत हो गई है, इनको हम eliminate कर सकते हैं, fixed assets, fixed assets cash flow में यह किसमें जाएंगे, बच्छे, यह investing activities में जाएंगे, तो cash outflow from investing activities, इसका correct answer होगा, अगेन आपको अगर बिल्कुल भी इसमें clarity नहीं थी, तो यह आपके लिए difficult होने वाला था, लेकिन अगर आप इसको थोड़ा सा भी, common sense के साथ, या elimination के साथ इस्तिमाल करेंगे, तो you'll be able to decipher, हाँ थोड़ा time लगेगा in such cases, trade payables to be settled beyond 12 months, trade payables हैं लेकिन इनको हमने कब settle करना है, इनको हमने beyond 12 months settle करना है, from the date of the balance sheet or beyond the operating cycles are classified under this, तो अब आपताईगे, यह long term provisions में जाएगा, other long term liabilities में जाएगा, या फिर deferred tax liabilities में जाएगा, या फिर long term borrowings में जाएगा, तो this is going to go into your other long term liabilities over here, beyond 12 months हो गया है, तो यह long term में चला जाएगा, लेकिन यह direct trade payables हैं, तो यह straight away long payables का भी, long term borrowings का भी नहीं case बन रहा है, तो other long term liabilities में यह जाएगा आपका, a part of fixed asset costing rupees 2 lakh rupees, book value जिसकी हमारे पास है, 1 lakh 50,000 was sold at a gain of rupees 10,000, how will it affect the cash flow statement, again cash flow statement, cash के point of view से यह question आपने solve करना है, क्या यह inflow है 160 का in investing activities, और जो 10,000 rupees हैं, हम operating activities में add करेंगे, क्या यह inflow है 160 का in investing activities, और operating activities से 10,000 minus करेंगे, inflow of 2 lakh 10,000 in investing activities, again 10,000 added to be added in the operating activities, inflow of 2 lakh 10,000 and less 10,000 in operating activities, बहुत ही straight away कोशन है आपका, you should be clear कि आपको यहां पे कितना cash मिल रहा है, cash inflow आपका कितना होने वाला है, can you solve this easily, 2 lakh उसकी जो थी, cost थी और book value कितनी थी इसकी, 1 lakh 50,000, it was sold at a gain of 10,000 rupees, तो यहनिकि जो चीज हमारी accounts में, 1,500,000 रुपे की दी गई है, उसमें हमने 10,000 का gain लिया, तो यह 1,60,000 rupees की हमने cash inflow हमारे पास आया है, so these are going to be eliminated over here, तो इन दो options में अब हम करेंगे, आप आपको पता है कि यह जो है gain है, profit on sale of asset, operating activities में यह add होगा कि यह deduct होगा, exactly, this will be deducted, ठीक है, तो 1,60,000 आपका inflow है, और 10,000 जो है, operating activities में से आपने इसको minus करना है, straight away questions आपको दिये जा रहे है, सिरफ और सिरफ आपकी थरो रवीजन यहां पर हमें चाहिए, so you'll be able to do it, so this is not the correct answer over here, 2 is the correct answer over here, arrange the following in a sequence, again sequence का एक और question आपके पास आए गया है, amount relies in the assets, which will be utilized to pay, very interesting question और बहुत easy question, I would say that, partners loan, partners capital, secured debts of the firm, unsecured debts, and residue to the partners, अगर आपनी जो assets है, इंकी liabilities आपने pay करनी है, realization account में, कैसे किस sequence में जाएंगे, secured debts, जिसके अगेस आपने loan दिया हुह है, that will be the first one over here, so C आपका पहला आगया, then unsecured debts of the firm, this will be the second one, CD, can you see CD, सारे ही options CD से start होरे है, तो CD हमारा correct जा रहा है यहां पर, अब हमने दिखने कि whether it's A और E, residue to partners, कुछ बचा है तो हम partners को देंगे, यह सबसे last में जाता है बच्चो, तो this is going to be the fifth one over here, उससे पहले हम क्या देंगे, partners loan या partners capital, अगर partner का हमारे पास loan आया हुआ है, that will be the first one to pay, फिर हम capital उसको pay करेंगे, और फिर भी आगर हमारे पास कुछ बच्चता है, तो हम partners को residue pay करते हैं, तो CDA, CDA, CDABE, this is going to be the correct option over here, CDABE, third is the correct answer over here, I hope, आप साथ साथ में solve कर रहे हैं, अगर आपके गलत भी हो रहे हैं, तो don't worry, we are going to revise all these concepts, choose the correct answer from the options given below, again match the following का एक direct question आपको यहाँ पर दिया गया है, again हमने यहाँ पर time जादा वेस नहीं करना है, जैसे ही हमारे पास दो यह तीन options correct होएंगे, we can take it and we can move on to the next question over here, transfer of accumulated profits, unrecorded assets sold on the dissolution of the firm, manager's commission and partner's commission, manager को अगर हम commission दे रहे हैं, तो वो क्या होगा, realization से related होगा, profit and loss, profit and loss appropriation या partner's capital account, this is the charge on expenses, यह charge expense है तो यह profit and loss account के साथ जाएगा, तो C2 हम decipher कर चुके हैं, partner's commission, partner को अगर हम commission दे रहे हैं, तो यह कहाँ पर जाएगा आपका profit and loss appropriation के पास जाएगा, D3, C2, D3 हमें पता चल चुका है, क्या हमारे पास कोई ऐसा option आ रहे हैं, जिसमें C2, D3 है, C2 हमारे पास दो option C2 के साथ हैं, लेकिन D3 एक ही है, लेकिन फिर भी हम एक बदी चेक करते हैं, क्या A4 के साथ match करेगा, transfer of accumulated profits, जो आपके accumulated profits हैं, आप उसको कहाँ transfer करते हैं, partners capital account बिल्कुल सही, तो A4 जो है आपका correct option है, और B के साथ unrecorded assets sold on the dissolution of the firm, यह आपका realization account के साथ जा रहा है, तो यह आपका correct option यहाँ पर बन रहा है, अगें जैती मेरे पास two answers correct हुए, बहुत ही straightforward मैंने जल्दी से कर लिये, तो I will try to see कि अगर वो options हैं, मुझे given, अगर नहीं है given, यह भी बहुत close call है, तो I will have to solve the third and the fourth point also, लेकिर अगर आप two options के साथ ही अपना answer solve कर पा रहा है, तो just save the time and move on to the next question over there, Every company analyzes its earning capacity of the business, which is the outcome of utilization of resources employed in the business, to analyze profitability a company can use, अगर company को अपनी profitability analyze करनी है, financial statement analysis से straight away question आपको यहां पर दिया गया है, which is your module 3 over here, तो वो क्या-क्या करेगी, क्या वो dividend payout ratio देखीगी, return on network देखीगी, क्या वो gross profit ratio देखीगी, या फिर quick ratio या inventory turnover ratio, अगें clarity चाहिए आपको inventory turnover ratio आपकी क्या उनसी तरह की ratio है, आपकी activity ratio बच्चो, तो इसका profitability पर कोई फरक पड़ेगा, no, quick ratio, यह क्या उनसी है, यह तो आपकी liquid ratios है, current assets, current liabilities, तो क्या यह profitability पर एफेक्ट करेगी, again no, so these two are wrong, gross profit, gross profit, profit की profitability ratio की बड़े में जुरूर बताएगी हमें, so this is going to be correct, C is going to be correct, अगर हमने देखना है, तो जहां पर भी D आ रहा है, यह E आ रहा है, यह options तो हमारे गलत होई ही गए है, तो A, B, C या A, C, E, E again, तो देखो, elimination से, I have already found it out, I know this is wrong, लेकिन फिर भी हम देखते, return on net worth, again this will tell you about the profitability, dividend payout ratio, एक dividend की अगेश कितना आपका payout जा रहा है, यह आप यहां पर profitability ratios में चेक कर रहे हैं, choose the correct answer from the following options given below, again match the following, C, E, T में आपका again, I am telling you vastness of the subject, and depth of the knowledge, both are being getting checked, जो भी आपका sequence है, या फिर A, B, C, D, A, C, D, E, A, B, D, इस तरह के जो भी options आपके आते हैं, इसमें आपको conceptual clarity बहुत जादा चाहिए, आपको अगर एक concept पता है, लेकिन बागी के तीन concept नहीं पता, तो there is a chance कि आपका वो question गलत हो जाएगा, तो हमने हर topic को cover करना है, थरहली उसको depth में revise करना है, और conceptual clarity के साथ करना है, तो interest charges, sale of services, salary and dividend income, ये कहां कहां पर जाएगे, interest charges कहां होते हैं, आपके finance cost पर होते हैं, sale of services, sale of services क्या होगे, revenue from operations, आप अपनी services को sale कर रहे हैं, तो ये आपकी sales बन गई, salary क्या होगे, आपका employee benefit expenses, basically it's an expense, उसके आगे employees benefit दे दिया, अपने आप उनका benefit होगे चाब, आप उनको salary pay कर रहे हैं, dividend income, this will be your other income, तो ये क्या बन रहे हैं आपका, A4, sale of services is, revenue from operations, B3, salary is C1, and D is, 2, तो क्या ऐसा कोई option है, A4 के आपके दो options है, तो ये तो आपके eliminate हो गए है, ये वाले options, A4, B3, A4, B3 वाला, I think ये वाले correct option जा रहे, C1, D2, ये, so this is going to be a correct answer, बाकी सारे options आपके, गलत जा रहे हैं, in this case, now, select out of the following, that leads to the need of the codification, codification की क्या जर्थ होती है, no, to secure various accounts, yes, to keep proper records, no, आप encryption क्यों कर रहे है, आप encryption इसलिए कर रहे है, ताकि आपका अपका accounts safe रहे, आपके पस proper records रहे और codification होती है, लेकिन आप codification क्यों कर रहे है, to secure various accounts, इसके आपका encryption जो है, is the bigger umbrella over here, उसका सब पार्ट जो है codification आएगा, तो first option is correct, codification आप records के लिए नहीं कर रहे है, this option is obviously incorrect, तो ये आपका technical knowledge again test हो रहे है, इसके लिए आपको पढ़ना पढ़ेगा, select the subhead under which loose tools, subhead है, पूछा गया balance sheet के again, second direct portion आपको पूछा गया है, which will be shown in the balance sheet of the company, तो यानि कि आपने balance sheet जो है, बहुत जो बड़ी वाली है, वो जो पांच heads हम इदर करके चली जाते हैं, वो वाला नहीं बच्चे, detailed में आपने हर balance sheet को पढ़ना है, हर topic को पढ़ना है, रख्टा इसमें थोड़ा बहुत लगेगा, लेकिन हाँ understanding भी आपकी जरूरी है, तो अगर हम देखें तो एक subhead मांगा है, उन्होंने loose tools के लिए किस side पर जाएगा, loose tools क्या होते हैं, ये वो चीज़े होती है, जो चोटी-बटी उज़ार हो गई है, चोटी-बटी केलो tools हो गई है, now they are not a part of stock, जो आप resell कर रहे हो, ठीक है न, वो आपका stock का part नहीं है, suppose machine है, आपकी बहुत बड़ी machine है, उसके साथ आपके साथ page case पड़े है, nuts and bolts पड़े है, आप उसको sales तो नहीं करने वाले हो, लेकिन that is important क्यों कि, आपने उसका इस्तिमाल करने हैं, जभी machine breakdown हो रही है, तो these are going to come into the loose tool categories of, inventories over here, current asset, no, trade receivables, no, other current assets, no, inventory is the correct answer over here, ठीक है बच्चो, again I am telling you, इसमें balance sheet अगर आपने detailed वाली पड़ी हुई है, जो आपका धाई तीन पेजिस तक जाती है, तो ही आप इसको सही तरीके से answer कर पाते हैं, अब जो interesting point है, I know that this is a very lengthy question, and you may think कि बापरे बाप इतना lengthy question है, but this is one of the, I would say a very fruitful question over here, क्योंकि इस question के basis पे आपके जो अगले वाले पांच questions है, यानि कि एक question आपने रीट करना है, उस पे पांच अलग अलग तरह के questions आपको पूछे गए है, एक ही question से आपने information ग्यादर करनी है, और आपने उसको solve करना है, अगर आपको again, it is just like passage reading, अच्छे से आपने passage read किया, उसके basis पे आपने question किये, तो आप इसको कैसे करेंगे, पहले आपने information glance through की, फिर इसके basis पे आपने questions देखे, फटा-फट और फिर आप वापिस से अपने question पे आओगे, तो उन्होंने अब आप से क्या-क्या पूछा है, ये सब हम देखेंगे, तो लेट स्टार्ट, इस विए क्या करना है, एक कंपनी है, जिसकी authorized capital जो है 10 लाक रुपीज है, which is divided into the shares of 10 each, इस कंपनी ने 50,000 shares issue किये है, at a premium of रुपी, 2 per share payable as follows, application पे उन्होंने 3 रुपी मंगवाया है, allotment में 5 है, जिसमें के including premium है, तो ये 3 plus 2 हो गया, first and final call आपका यहां पर आजाएगा, applications were received for 60,000 shares, issue company ने 50,000 shares किये है, लेकिन application कितनी की receive हुई है, 60,000 shares कि हुई है, then they were given a proportionate, तो प्रो राटा इसमें आपका आजाएगा, all money was received except first and the final call from Hari, Hari ने first and final call ने दी थी, उसने application money और allotment money दी थी, इसने apply कितनी shares के लिए था, 1200 shares के लिए, अभी हम देखते हैं कि हमारे पस कौन से questions उन्होंने पूछे हुए, his shares were forfeited, उसके shares को forfeit कर दिया गया था, and later half of his shares, जो इसके आदे shares थे, उनको दुबारा से हमने, री इस्टू किया था, at rupees 8 per share as fully paid up over here, तो चलिए देखते हैं, first question क्या है, identify the number of shares with which A limited is registered, यानि कि authorized capital, आपको यहाँ पर बताने कि authorized number of shares कितने है, तो यहाँ पर 10 lakh shares है, लेकिन एक share कितने का है, 10 रुपे का, तो 10 lakh divided by 10, straight away very easy question, very fruitful question over here, I would say that easy to do, 1 lakh shares is the correct answer, select the amount received on share allotment account, यानि कि share allotment, यहाँ पर आपको कितनी amount received हुई होगी, बचो अगें, this is a very straight forward question, अगर हम देखे, कितने shares की application आए थी, 60,000 shares की, और कितना money उन्होंने दिया था, rupees 3 per share, तो यानि कि हमने application पे, 1 lakh 80,000 rupees receive कर लिये थे, लेकिन हमने इसमें से allot कितने किये थे, प्रोराटा बेसिंस पे 50,000, तो वी नीड़े ओली 50,000 rupees, तो यह जो हमारे पास excess money है, यह हम आने वाले उसमें allotment में adjust करेंगे, so this is 30,000, this is the excess money that we have received, now allotment पे हमने हमने कितना call किया था, rupees 5 per share, अब 5 को हमने किस से multiply करने है, 50,000 से यह 60,000 से, कितना allotment हुए है बच्चो, 50,000 शेर्स का, तो 5 इंटो 50,000 rupees, यह हमारे due बन रहे है, लेकिन हमारे पास excess money तो पड़ी हुई है, application amount 10,000 शेर्स की, तो वो हम इसमें से minus करेंगे, तो हमारे पास क्या आजाएगा, 2,20,000 rupees, क्या यह option में गिवन है, 250, 50, 220, yes, this is the correct option over here, very easy, very fruitful question, एक ही बारी हमने कोशन अच्छे से थरुली रीट किया है, उसके बेसे पे हमारे two questions, फटफफच सौल, वो भी चुके हैं, तो लेकिस लोके, excuse me, the next question, select the amount that is received from Harry's reissued share, Harry के जो हमने shares है, रीशु किया है, वो उसमें से हमारे को कितना amount मिला है, तो अगर आप देखेंगे, Harry ने कितने shares के लिए अप्लाई किया था, 1200 shares के लिए, जब हमारे पास, 60,000 shares के application आई थी, तो हमने उनको कितने shares दिये थे, 50,000 रूपी, 50,000 shares, तो हरी ने अगर 1200 shares के लिए अप्लाई किया था, तो उसको कितने allot हुए होंगे, हांची बचो, तो 1200, यूनिटरी मेथट कर रहे हैं इसमें, 50 divided by 60, so this will give you 1,000 shares, that means, हरी एप्लाई पूर, 1200 shares, लेकिन उसने हमें कितना, उसको हमने कितना allot किया था, 1,000 shares का, और जो फर्स्ट कॉल जो इसकी due थी, वो इन 1,000 shares पे ही थी, तो सबसे पहले, कितने number of shares उसके 4 feet हुए थे, 1,000 shares 4 feet हुए होंगे इसके, और उसमें से re-issue हमने कितने किये है, 500 shares, half of his shares, अगें application पे नहीं, allotment के basis पे हम देखेंगे, select the amount that is received from, हरी जी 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 तो हमने देखा, ये 500 shares, number of shares हमारे पास आ गए है, जो कि हमने re-issue किये है, और के समांट पे किये हैं, हमने, have we seen this detail, they were re-issued at rupees, 8 per share over here, तो very easy question, आपने 500 into 8 करना है, तो आपका आजाएगा rupees, 4000 rupees over here, very fruitful question, एक ही बार ही आपने question को अच्छे से पढ़ा, उसकी basis पे आप आगे आने वाले questions हैं, पढ़ा-फट स्वाल करते जारे, identify the account to which the discount allowed on re-issue of shares, forfeited shares should be debited, देखो, हमने shares re-issue किये हैं, और जो re-issued shares हैं, वो हमने discount पे issue किये, तो यह जो discount है, यह कहां पे debited होगा, bank account पे, forfeited share account, capital reserve and securities premium account, यह दो options that we know are totally wrong, premium इसमें जाएगा, capital reserve and forfeited share account, so the correct answer, if you know the technical part of it, this will come into the forfeited share account over here, the balance of left any, जो share forfeited account का है, अगर उसमें कोई balance re-issued shares का रहे जाता है, तो वो कहां जाएगा, देखो, forfeited share account, तो हम लाएए, तो first option तो हमारा चला ही गया है यहां पे, share capital account में जाएगा, no, reserve capital में जाएगा, no, this is going to go into capital reserve account over here, very technical question, अगर आपका theory बहुत अच्छे से आपने इसमें solve किया हुआ है, only then you will be able to do this question over here, लेकर अगर आप देखेंगे, तो एक question की basis पे आपके 5 questions जो है, directly solve हो रहे हैं, then moving on to the next question over here, this is also a very similar question, एक question की basis पे आपको next 5 questions solve करके देने हैं, again, these type of questions I would suggest कि अगर आपको बहुत अच्छे से आते हैं, तो आप यह पहले attempt कीजिए, इसमें आपको maximum 3 से 4 minutes पे लगेंगे, आपका 1 या 2 minutes save हो रहा है, और वो जो है, आप difficult questions के लिए utilize कर सकते हैं, Mena and Tina और partners in a firm, यह उनकी balance sheet दी गई है, capital of Mena is 90,000, 80,000 creditors दे गई हैं, built, payable, machinery, investment, stock, debtors and cash at bank, तो they decided, उनका profit sharing देश और 3 स्टु तो है, they have decided to dissolve their firm, dissolution का straightaway question आपके पास आ रहा है, the assets and liabilities were disposed of as follows, machinery was given to creditors, जो आपकी machinery है, was given to creditors in full settlement of their account, and stock were given for bills payable, तो stock आपका जो था, यहां bills payable के साथ गया है, तो machinery, sundry creditors, तो against 60,000 rupees, we have given machinery of 70,000, bills payable were worth 20,000 rupees, उसको ही जगे हमने stock दिया है, 22,000 का, investment was taken over by Tina at debtors of book value of rupees 50,000, took by Mina at 10% less, and remaining debtors realized 51,000 rupees, realization expenses आपके कितने गई थे, 2,000 rupees के, तो investment जो थी, यह Tina के पास आपकी गई थी, जो debtors थे, उसमें से कुछ portion आपका Mina का, Mina के पास गया था, कुछ portion में आपके पास cash आ गया था, तो these are the information that has been given to us, now let's look at what sort of questions they are asking on the basis of it, when a creditor accepts an asset whose value is more than the amount due to him, straight away fill in the blanks, तो बहुत समझ के हम इसको answer करेंगे, and I know there are going to be many doubts on this question, I hope आपको समझ में आ रहे, जब creditor ने accept किया एक asset, जिसका जो value था, is more than the amount due to him, जैसे कि इस case में हमने देखा, creditors कितने थे 60,000, लेकिन, creditors वा 60,000, लेकिन जो उसको machinery हमने provide की थी, वो 70,000 की थी, ठीक है, he will dash the excess amount which will be credited to the dash account, अब आप देखी, इसको कैसे देखना है, क्या वो excess amount pay करेगा, और वो क्या वो bank account में चला जाएगा, I don't think कि वो straight away bank account में देने वाला है पैसे, है, he will not pay the excess amount and it will be credited to the creditors account, ये तो बिलकुल ही गलत option है, he will pay the excess amount which will be credited to the realization account, not pay वाली option I would say is totally correct, bank account में ये कभी नहीं जाने वाली है, this is by elimination we can see ये हमारा सही answer आगया, लेकिन अगर आपको ये directly आता था तो आपको eliminate करने की जोट नहीं थी, you could have easily solved it, which mode of dissolution is highlighted in the above case, compulsory dissolution, theory straight अभी उन्होंने आप से theory इस case में पूछी गई है, dissolution by agreement, dissolution by court, dissolution on happening of contingency, कोई आप अधा आई है या सरकार आपका जो court है उन्होंने कहा है कि आप अपनी firm को dissolve कर दीजिए, compulsory dissolution हुआ है या फिर agreement से dissolution हुआ है, तो let's look at the statement over here, Meena and Tina and partners, they decided to dissolve, so decide किया उन्होंने यानि कि उन्होंने agreement किया, so this is going to be the correct answer over here, identify the amount relies in cash from sundry debtors, sundry debtors को हमने दो तरीके में बाटा गया था, कुछ मीना लेके गई थी at 10% less value, और कुछ हमारा cash में गया था, remaining debtors relies 51,000 rupees, तो अब हमने यहाँ पर बताना है कि कितना amount जो है, cash में आया था, so this is the straight away answer, total 1,03,000 था, जिसमें से कुछ पार्ट मीना लेके गई थी, और जो बाकी का था, उन्होंने 51,000 हमें cash में realize करके दिया था, straight question है, कुछ भी नहीं पूछा गया है, very fruitful question over here, state the general entries for the payment of realization expense account, realization expense, realization expense account, कितना expense हमारा यहाँ पर हुआ था, हमारा यहाँ पर हुआ था, 2,000 रुपीज का, इसकी straight away हमें journal entry देनी है, I think यह तो आप बिना देखे भी solve कर सकते, realization expenses debited to realization account, realization to realization expenses, realization to bank, bank to realization, I think first two तो बेखकोल भी नहीं है, कुछ ना कुछ तो आपने bank में या cash में handle किया ही है, क्योंकि realization expenses आप पे कर रहे हैं, plus one, your very basics are being tested over here, अगर आपको इस question में doubt लग रहा है, तो I would suggest आप go back to plus one, look at the six rules, golden rules, debit what comes in, credit what goes out, इन six rules को आप अच्छे से revise कीजिए, this should have been a very easy question, and not to be missed, last question देखते हैं, आज की जर्नी का हमारा, state the general entry for the realization of investment account, investment के लिए हमें क्या information दी गई थी, investments were taken over by Tina, Tina ने इसको take over कर लिया था, तो अब हमारे पास जो general entries है, Tina's capital to realization account, Tina's capital, Mina's capital to realization account, realization to Tina's capital, यह option तो बिलकुली गड़त हो गया, यह भी option हमने सिरफ Tina के साथ देखना है, यह amount जो है, debit किया जाएगा, Tina के capital account में, straight away questions from the partnership, partnership में I think majority is बरी के questions आए, then the second majority will be from the capital, cash flow statement over here, cash के I think 3 or 4 questions थे, उसमें technicality जादा थी, 2 questions were very easy to attend, 2-3 questions needed some information about it, तो overall आज का हमारा जो session है, end हो रहा है, I hope you were able to solve most of the questions, जहां पे भी आपके doubts है, बच्चे उनके list बनाई है, उन chapters को thoroughly revise के जे, अगेर इस इस आपरी of cost initiative by the CUET civil staff, and every evening 6-7, प्रीज जोई में for the accountancy for a live class and tomorrow onwards, we will start with non-profit organizations, best of luck, make the best use of this content that we are sharing, I hope कि आप सब बच्चे जो हैं, बहुत अच्छे से ये exam देंगे, बहुत थरली ये exam देंगे, and the initiative of ours is going to help you to reach your dream university, आपके जो भी strength है, वो और increase होँगे, जो strong points है, और जहां पे आपको weakness लग रही है, जिन भी units में, या जिन topics में आपको लग रहा है, डाउट है, आप थरली हमारे सथ revise कीजिए, then after revising with us, revise with yourself also, हम हर class से पहले आपको NCQs, PDFs प्रोवाइड करेंगे, नोच की, ताकि आपका कुछ भी miss ना हो, thank you so much, have a great day.